शैतान बॉक्स ओफिस कलेक्शन दिन साथ कथित तौर पर 65 रुपए करोड से बनी शैतान ने दुनिया भर में अब तक 108 रुपए करोड की कमाई कर ली है अजय देवगन, आर माधवन, ज्योतिका, जानकी बोधीवाला और अंगद राज अभीमीद शैतान ने गुरुवार साथवे दिन 5 रुपए 75 पैसे करोड कमाएं विकास बहलद्वारा निर्देशित यह बॉलिवुड फिल्म एक अलोकिक हॉरर थ्रिलर है यह 2023 में आईवाश नाम की गुजराती फिल्म का रीमेक है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शैतान 65 रुपए करोड में बनी थी शैतान ने घरेलू बाजार में रिलीज के दिल आठ मार्च को 14 रुपए 75 पैसे करोड की शुद्ध कमाई की अलोकिक हॉर थ्रिलर ने शनिवार को 27.12% की वृद्धी देखी और 18 रुपए 75 पैसे करोड की शुद्ध कमाई की इसके बाद रविवार को इसमें 9.33% की वृद्धी हुई और इसने 20 रुपए 50 पैसे करोड की शुद्ध कमाई की सोमवार को इस कदम से संख्या में 64.63% की गिरावट देखी गई और 7 रुपए 25 करोड कमाने में सफल रही हाला की तब से यह स्थिर बना हुआ है मंगलवार को फिल्म ने 6 रुपए 50 पैसे करोड की कमाई की बुधवार को इसने 6.25 करोड रुपए का बिजनिस किया बॉलिवुड से रिलेटिड लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए टॉप बॉलिवुड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करूँ थैंक यू